आज पढ़ते हैं हम लोग भाव चिंता। ये नियम है कि कैसे हम लोग भाव के रिजल्ट को देखें। डिफरेंट डिफरेंट भाव कुंडली में होते हैं, कुंडली में बारह भाव होते हैं, उन बारह भावों को हम कैसे देखें, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है अपने आप में, और उसके क्या रूल्स है देखने के लिए, वो नियम भी इसके अंदर बताए गए। नियम क्या है? हाँ, ये कहते हैं शुभ ग्रह यदि केंद्र त्रिकोण में हो, शुभ ग्रह, शुभ ग्रह का मतलब क्या हुआ कि गुरु, शुक्र, चंद्रमा और बुध, ये चार हमारे शुभ शुभ ग्रह हैं। बुध जब शुभ ग्रह होता है जब वो अकेला हो, तो गुरु, शुक्र, चंद्रमा और बुध यदि केंद्र त्रिकोण में हो और अशुभ भाव के स्वामी हो तो वो अधिक बुरा फल नहीं करते।
शुभ ग्रह का।
ये सेंटेंस क्या कहता है? ये सेंटेंस ये कहता है कि मान लिया शुभ ग्रह, कोई शुभ ग्रह है केंद्र त्रिकोण में बैठा है, लेकिन वो अशुभ भाव का स्वामी है, वो छठे भाव का स्वामी है या वो आठवें भाव का स्वामी है, तो भी वो उतना अशुभ नहीं करता क्योंकि उसमें दो शुभ शुभता है। एक तो वो शुभ ग्रह है, एक वो केंद्र त्रिकोण में है, तो इसलिए वो उतना बुरा नहीं करता। बुरा तो करेगा। अगर कोई आठवें भाव का स्वामी या छठे भाव का स्वामी या बारहवें भाव का स्वामी आपकी कुंडली में किसी भाव में बैठ गया, ये मैंने अभी नियम बताऊंगा आपको कि किसी भी कुंडली में यदि छठे, आठवें, बारहवें भाव का स्वामी बैठ जाता है तो उस भाव की हानि होती है, उस भाव में जो कारकत्व है उनकी हानि होती है। तो ये देखना हमको जरूरी है कि वो जो ग्रह बैठा है छठे, आठवें, बारहवें का स्वामी बन के, वो शुभ ग्रह है या अशुभ ग्रह है। शुभ ग्रह गुरु, शुक्र, चंद्र, बुध है या अशुभ ग्रह सूर्य, शनि, मंगल, राहु, केतु, इस तरीके से है। लेकिन अगर वो शुभ ग्रह है तो वो उतना बुरा नहीं करता, क्योंकि शुभ ग्रह का काम बुरा करना नहीं होता, वो मतलब अपने नेचर से बुरा करना नहीं चाहता, लेकिन चूंकि वो गलत भाव का स्वामी है इसलिए उसको बुरा करना पड़ेगा, तो वो उतना बुरा नहीं करता जितना कि कोई पाप ग्रह चला जाए। अब मंगल मान लिया किसी कुंडली में तीसरे व आठवें भाव का स्वामी है या मंगल आठवें भाव का स्वामी है और वो केंद्र त्रिकोण में आके बैठा हो तो वो अशुभ फल करेगा, क्योंकि उसमें दो अशुभ हैं। एक तो अशुभ यह है कि वो अशुभ ग्रह है, दूसरा वो अशुभ भाव का स्वामी है। अच्छा सिर्फ यही है कि वो केंद्र त्रिकोण में बैठा है, एक ही अच्छा ही है, तो वो ज्यादा अशुभ फल करेगा। तो वही हम मोटा मोटा आइडिया लगा रहे थे कि आप भी अपनी कुंडली में जरूर ये देखा कीजिए कि जब भी कोई ग्रह केंद्र त्रिकोण में बैठा हो तो वो देखिए कि वो किस घर का मालिक है। अगर वो बुरे घर का मालिक है, छठे, आठवें, बारहवें घर का मालिक है और अशुभ ग्रह है तो तो बहुत ज्यादा नुकसान करेगा, और छठे, आठवें, बारहवें घर का मालिक है और शुभ ग्रह है तो कम नुकसान करेगा। वहां अगर आपके सौ रुपए खोते हैं तो यह आपके पचास रुपए खोएंगे, फर्क इतना पड़ जाएगा। खोने तो है ही पैसे, इसलिए ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है।
जिन भावों में शुभ ग्रह बैठे हों, जो भाव शुभ ग्रह से ग्रस्त होते हैं वे उत्तम फल देते हैं। ये तो मैंने हमने पढ़ाया आप लोगों को कि जिस भाव में शुभ ग्रह बैठे होंगे या जिस भाव को शुभ ग्रह देख रहे होंगे या जिस भाव के दोनों ओर शुभ ग्रह होंगे या जो भाव अपने स्वामी के साथ होगा या जिस भाव को उसका स्वामी देख रहा होगा, वो भाव हमेशा बलवान होगा।
जी।
लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था, वही चीज ये बोल रहे हैं कि जिन भावों में शुभ ग्रह बैठे हों, भाव शुभ ग्रह से ग्रस्त हों, उत्तम फल देंगे, और जो भाव अपने स्वामी के सहित होता है वह शुभ फल देता है।
जी।
यदि कोई भाव अपने स्वामी से ग्रस्त हो तो भी शुभ फल देगा। ये तो मोटा मोटा आपको नियम लगाना ही लगाना है, नियम ये वाला तो हो ही गया आपका। अब देखिए नियम गिनते जाइए, नियम बनते जा रहे हैं। पहला नियम तो ये हुआ आपका कि कोई ग्रह छठे आठवें बारहवें भाव का स्वामी होके केंद्र त्रिकोण में बैठा हो तो उतना बुरा नहीं करता अगर वो शुभ ग्रह है। अगर वो अशुभ ग्रह है तो वो ज्यादा बुरा करता है, क्योंकि शुभ ग्रह की जो इच्छा होती है या शुभ ग्रह जो होता है वो हमेशा अच्छे फल करना चाहता है। दूसरा नियम यह है कि जिन भावों में शुभ ग्रह बैठे हों, जिन भावों को शुभ ग्रह देखते हों या जिन भावों के दोनों ओर शुभ ग्रह हों, या जो भाव ग्रह अपने भाव के स्वामी के साथ हो या कोई ग्रह अपने भाव के स्वामी से ग्रस्त हो, तो वो उत्तम फल प्रदान करता है। अच्छा, अब एक और बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट आइडिया है, जिस भी भाव का विचार करना हो,
जी।
सपोज आपके पास कुंडली आई,
हम्म।
अब वो आदमी आके आपसे कहता है सर मेरे प्रोफेशन के बारे में देखिए कि मेरा प्रोफेशन कैसा रहेगा, तो आपको दसवें भाव का विचार करना है, ये तो मालूम चल गया।
हम्म।
दसवां भाव देखना है, भावेश देखना है, कारक मालूम ही है आपको, शनि और बुध दोनों कारक आपने देखने हैं, तो उसको बताएंगे आप प्रोफेशन कैसा रहेगा।
हम्म।
लेकिन उसके अलावा और भी नियम है। उसके अलावा क्या नियम है ये तो आप देखेंगे देखेंगे, इसके अलावा एक नियम और है कि जिस भी भाव का विचार आपको करना हो उसको आप लगन बना लो। जैसे ये कुंडली है, इसको हम लगन चार्ट बोलते हैं, डी वन चार्ट। ये डी नाइन लिखा हुआ है, पर नवांश चार्ट, ये सप्तांश चार्ट लिखा है। इसके बारे में एक क्लास में हम आपको बताएंगे ये वर्क चार्ट क्या होते हैं और इनका क्या यूज होता है। अभी उस पर कंसंट्रेट मत कीजिए, इधर कंफ्यूजन मत कीजिए। अभी आप ध्यान रखिए कि ये जन्म कुंडली है। अब इस जन्म कुंडली में दसवां भाव देखना है हमको कि इस आदमी का प्रोफेशन कैसा रहेगा।
इस लड़के का प्रोफेशन कैसा रहेगा जिसकी जन्म 9 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे है, सुबह चार बज के पांच मिनट का टाइम है और दिल्ली में जन्म है, तो कैसा प्रोफेशन रहेगा। तो हम भाव भावेश और कारक देखेंगे पहले तो, जैसा बताया था। भाव में क्या है, भाव में भाव का स्वामी बैठा हुआ है, दसवें भाव में भाव का स्वामी ही बैठा हुआ है, तो भाव बहुत मजबूत है।
हाँ। हम्म।
भावेश कौन बनता है? गुरु। गुरु अपने ही भाव में बैठा है, केंद्र में बैठा है, तो मजबूत है। कारक कौन होता है इसका? शनि। शनि लाभ भाव में बैठा हुआ है, शनि लाभ भाव में बैठा हुआ है तो कारक भी मजबूत है।
शनि।
यानी इस बच्चे का या इस लड़के का प्रोफेशन बहुत अच्छा होगा। दूसरा तरीका देखने का क्या है?
सर शनि और बुध, शनि और बुध दोनों हुए ना इसके दसवें भाव।
हाँ, बुध भी देखिए,
हम्म। शनि इसका ग्यारहवें में बैठा है।
शनि तो लाभ भाव में बैठा है, बुध भी तीसरे भाव में इतना बुरा नहीं बैठा, छठे आठवें बारहवें भाव में नहीं बैठा हुआ है। छठे आठवें बारहवें भाव से बचना चाहिए बस।
हम्म। हम्म हम्म।
तो प्रोफेशन इसका ठीक ठाक रहेगा, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। और कंसीडर करना हो इसको कि भाई और इसको माइन्यूटली देखें तो कैसे देखें कि इस भाव को आप लगन बना लो, यानी जहां बारह नंबर राशि है उसको आप लगन बना लो।
जी। हम्म।
ये मैंने इसको लगन बना दिया।
हम्म।
बारह नंबर राशि को पहला भाव मान लिया हमने, उसके बाद जो बाकी भाव थे वो दूसरे तीसरे चौथे पांचवें भाव हो गए, तो ये बारह नंबर भाव हो गया। समझ आया?
अच्छा ठीक है सर।
दसवें भाव को हमने लगन बना दिया,
जी।
अब उस पर घुमा लिया सारा। दसवें भाव को पहला भाव मान लिया, ग्यारहवें भाव को दूसरा भाव मान लिया, बारहवें भाव को पहला भाव मान लिया, ऐसे करके हम चलते चले गए आगे तक। ठीक है, तो हमने ये घुमा लिया।
हम्म। हम्म।
अब हम इससे ये देखेंगे कि इससे केंद्र में त्रिकोण में
हम्म।
अगर शुभ ग्रह हो तो ये भाव बहुत अच्छा है।
अच्छा। सूर्य शनि और
इसके केंद्र में देखो, इसके केंद्र में तो पहला भाव केंद्र का होता है, फर्स्ट एक शुभ ग्रह है।
जी।
चौथा भाव,
मंगल आ रहा है उसमें।
इसमें मंगल तो अशुभ नहीं है। हम्म? सातवां भाव,
मंगल मगर क्रूर ग्रह में आते हैं ना?
हाँ क्रूर ग्रह में आता है ना, शुभ ग्रह बोल रहा हूं मैं आपको कि इन केंद्र और त्रिकोण में शुभ ग्रह हो।
तो मंगल को हम शुभ बोलेंगे या नहीं?
नहीं, मंगल को शुभ नहीं बोलेंगे, क्रूर ग्रह जो है उनको शुभ नहीं बोलते।
नहीं। ठीक है।
शुभ ग्रह जो हमारे हैं वो गुरु, शुक्र, बुध और चंद्रमा ही है।
इसके त्रिकोण में शुक्र आ रहे हैं सूर्य के साथ।
हाँ,
अ, एक पांच और नौ, नौ में कोई नहीं है। लाभ भाव में भी कोई नहीं है। सिर्फ पांचवें भाव में है शुक्र सूर्य के साथ।
पांचवें में शुक्र है, लगन में गुरु है, है ना।
हाँ जी। और शुक्र अ, सूर्य शुक्र के साथ है तो सूर्य जिस भाव के जिस ग्रह के साथ बैठता है उसके जैसा
हाँ,
है ना। शुभ के साथ है तो शुभ फल देगा, अशुभ के साथ है तो अशुभ फल देगा।
सूर्य आपका इसके अंदर देखिए इसमें क्या फर्क पड़ता है, मैं आपको फिर बता देता हूं। पहला नियम मैंने एक ये भी बताया था आपको कि छठे, आठवें, बारहवें भाव का स्वामी अगर किसी भी भाव में बैठे, केंद्र त्रिकोण में बैठे, किसी भाव में बैठे, तो उस भाव की हानि करता है।
हम्म, हम्म,
ये बताया था आपको।
जी।
सूर्य यहाँ पे किस भाव का स्वामी है? छठे भाव का स्वामी है।
छठे भाव का।
तो छठे भाव का स्वामी होके अगर वो त्रिकोण में चला गया, पांचवें भाव में चला गया, तो इस भाव की थोड़ी हानि करेगा, यानी वो वाइफ को कंसीव नहीं होने देगा
जी। जी।
या नेचुरल एबॉर्शन उसका होता रहेगा, संतान में प्रॉब्लम होगी, समस्या होगी उसको। ये दिक्कत है क्योंकि इसका भाव का स्वामी वहां चला गया है त्रिकोण में।
हम्म।
लेकिन अच्छा किसके लिए हुआ? इस भाव के लिए अच्छा हुआ या बुरा हुआ छठे भाव के लिए?
सूर्य।
हम्म,
सर अपने के लिए तो अच्छा ही होगा।
अपने के लिए अच्छा होगा। क्यों? क्योंकि इस भाव का स्वामी केंद्र त्रिकोण में गया है।
हाँ।
हमारा नियम यह भी है कि जिस छठे, आठवें, बारहवें भाव का स्वामी यदि केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव या किसी भी भाव में जाए
हम्म। हम्म।
तो उस भाव की हानि करता है। एक नियम तो ये हो गया। दूसरा नियम यह है कि किसी भी भाव का स्वामी केंद्र त्रिकोण में आ जाए या लाभ भाव में आ जाए, किसी भी भाव का स्वामी
किसी भी भाव का स्वामी लाभ भाव।
केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव में आ जाए
हम्म।
तो उस भाव की वृद्धि करेगा।
अच्छा।
तो सीधी सी बात है कि यहां सूर्य छठे भाव का स्वामी होके जब पांचवें भाव में चला गया तो पांचवें भाव की तो हानि करेगा, लेकिन छठे भाव की वृद्धि करेगा क्योंकि यहां का स्वामी होके ये त्रिकोण में चला गया।
हम्म। हम्म।
दोनों नियम लग गए इसके अंदर। एक नियम लगा कि छठे, आठवें, बारहवें का स्वामी होके कहीं भी कोई ग्रह चला जाए किसी भाव में तो उस भाव की हानि करता है।
छठे भाव की।
एक नियम यह हो गया
हम्म। हम्म।
कि केंद्र और त्रिकोण का स्वामी, केंद्र और त्रिकोण में किसी भी भाव का स्वामी आ जाए
हम्म।
केंद्र और त्रिकोण में, तो उस भाव की वृद्धि होती है। तो चूंकि छठे भाव का स्वामी त्रिकोण में चला गया तो इस भाव की वृद्धि होगी।
सर ऐसे तो किसी ना किसी अ, भाव का स्वामी होगा ही केंद्र या त्रिकोण में।
नहीं मिलेगा आपको। अब देखो ना, इसी कुंडली में देखो आप, अब ये कुंडली दो ग्रह बैठे हैं यहाँ पे, शुक्र बैठा है, सूर्य बैठा है।
हम्म। जी।
जब शुक्र की दशा आएगी तो फल कुछ और मिलेंगे, जब सूर्य की दशा आएगी तो फल कुछ और मिलेंगे।
हम्म।
शुक्र की दशा जब आएगी तो शुक्र में क्या है, यहाँ शुक्र बैठा हुआ है पांचवें भाव में, शुभ ग्रह है हम जानते हैं, तो बढ़िया है।
हम्म। हाँ जी।
त्रिकोण में बैठा है तो बढ़िया है, प्लेसिंग, प्लेसमेंट अच्छी है, इसकी अनुकूल स्थिति है।
हाँ। हाँ।
गुरु की दृष्टि है, एक दो तीन चार पांच गुरु की दृष्टि है इस पे, एक शुभ ग्रह की दृष्टि भी हो गई तो बहुत बढ़िया हो गया, यानी शुक्र बढ़िया हो गया।
हाँ। जी। हम्म।
तो जब भी शुक्र की दशा आएगी इस बंदे को संतान प्राप्त हो सकती है,
हम्म। हम्म।
इस बंदे का प्रेम प्रसंग अगर कोई है तो वो सिद्ध हो जाएगा। इस बंदे ने सट्टा बाजार में या शेयर मार्केट में कोई शेयर खरीदने के लिए कोई चीज लगाई है तो उसमें उसको लाभ होगा।
हम्म।
जो भी पांचवें भाव के फल है उसे अच्छे मिलेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब सूर्य की दशा आएगी, इसी भाव में बैठे ग्रह सूर्य की दशा आएगी तो क्या होगा, सूर्य इस भाव की हानि करेगा, क्योंकि ये छठे भाव का स्वामी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सूर्य की दशा में सट्टे में पैसा लगाया हो तो हार जाने के चांस होते हैं, संतान पैदा होने में दिक्कत होगी,
हम्म। जी।
प्रेम प्रसंग अगर कोई है तो ब्रेकअप हो जाएगा।
हम्म।
ये सूर्य की दशा में होगा। उसके अलावा सूर्य की दशा में क्या होगा, छठे भाव के जो रिजल्ट हैं
हम्म।
वो बढ़ जाएंगे, क्योंकि छठे भाव का स्वामी, किसी भी भाव का स्वामी त्रिकोण में जाए, मैंने बताया आपको कि किसी भी भाव का स्वामी अगर त्रिकोण में जाए तो उस भाव की वृद्धि होती है।
हम्म, उसके जी।
छठे का स्वामी त्रिकोण में चला गया तो छठे की वृद्धि हो जाएगी, यानी इस सूर्य की दशा में ही इस भाव के जो रिजल्ट है वो अच्छे मिलेंगे। यानी छठे भाव का रोग होता है तो रोग तो होगा आपको, रोग अगर हो रहा है तो आपको रोग से लड़ने की शक्ति मिलेगी। अगर आपने ऋण लिया हुआ है तो ऋण उतारने की क्षमता आपके पास आ जाएगी।
हम्म। हम्म।
शत्रु आपके हैं तो शत्रु आपको हरा नहीं पाएंगे। ये सूर्य की दशा में होगा,
हम्म।
क्योंकि आपने तो सिंपल ये देखना है और आपने ये भी देखना है कौन सा ग्रह कहाँ का फल देता है। अब फिर मैं एक बार समझा देता हूं आपको, आज बता चुका हूं बार बार, तो
तो सर जैसे अगर इसमें कोई मुकदमेबाजी चल रही होगी तो वो भी निकलने के चांसेस है।
जीतने के चांस हो जाएंगे,
जी जी जी।
समझे आप?
ठीक है। जी सर।
क्योंकि सूर्य ने फल कहाँ कहाँ के देने हैं। सूर्य ने फल एक तो इस भाव का देना है,
जी। पांचवे भाव का। हम्म।
पांचवें भाव का, एक सूर्य ने इस भाव का स्वामी है तो यहाँ का फल भी इसने देना ही है।
हम्म।
छठे भाव का।
सूर्य कालपुरुषी कुंडली में पांचवा भाव का स्वामी होता है तो खैर पांचवें भाव का फल तो दे ही रहा है वो।
हम्म।
जी।
सूर्य की दृष्टि जहां पे है वहां का फल देगा। सूर्य की दृष्टि कहां पर है? ग्यारहवें भाव पे, ठीक है, सातवीं दृष्टि।
हम्म। हम्म।
तो क्या करेगा ग्यारहवें भाव के फलों में? हमने बताया था कि क्रूर ग्रह की दृष्टि किसी भाव पे हो तो वो फलों में कमी करती है,
अ, हानि हानि करेगी।
तो लाभ में कमी करेगा।
हम्म।
अब आप देख लीजिए सूर्य के फल कितने मिल रहे हैं। सूर्य की दशा आते ही इसको कितने फल मिलने चालू हो गए।
हम्म,
अच्छा, सूर्य स्वास्थ्य का कारक है पहले भाव का, तो वहां के फल भी देगा, स्वास्थ्य भी देगा, कोई बात नहीं है। सूर्य पंचम भाव में है तो पंचम के फल देगा। पंचम भाव में क्या फल देगा कि पंचम भाव की हानि करेगा, संतान पैदा होने में दिक्कत हो सकती है, संतान का सी कंसीव होने में दिक्कत हो सकती है, प्रेम प्रसंग पूरा होने में दिक्कत हो सकती है, शेयर मार्केट में अगर आप पैसा लगाएंगे तो लॉस हो सकता है। लेकिन इसके विपरीत अगर आपने रोग आपको है, ऋण है, तो वो खत्म हो सकता है, शत्रु आपके खत्म हो सकते हैं, कोर्ट केस आपका चल रहा है तो उसके अंदर आपको विजय प्राप्त हो सकती है। सूर्य की दशा में आपको लाभ में कमी भी हो सकती है, क्योंकि सूर्य लाभ भाव को भी देख रहा है।
हम्म,
तो चूंकि
सर जैसे फिफ्थ हाउस का इसमें जैसे उच्च शिक्षा का भी होता है।
हाँ, वो शिक्षा भी अच्छी होगी, उस शिक्षा में प्रॉब्लम हो जाएगी,
हाँ। जी। अच्छा।
क्योंकि सूर्य छठे भाव का स्वामी होकर यहाँ बैठा हुआ है ना। जब शुक्र की दशा होगी तब तो उच्च शिक्षा बहुत बढ़िया होगी,
जी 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 जी।
हम्म,
अच्छा।
बट सूर्य दशा में आप कह सकते हो जब इस सूर्य की दशा आएगी भैया शिक्षा में कुछ ना कुछ व्यवधान आएगा, इसलिए
ठीक है।
हम्म,
संभल के पढ़ना, व्यवधान में मत आना,
हम्म,
जी सर।
कोई प्रॉब्लम आ सकती है। सिंपल है बहुत, कुंडली में कुछ नहीं देखना आपको, बहुत सिंपल नियम है जो मैं आपको नियम बता रहा हूं, कहीं नहीं मिलेंगे आपको ये नियम,
जी सर।
बस केवल आपको जोड़ तोड़ करना है।
हम्म हम्म हम्म।
तो नियम ये हुआ कि छठे आठवें बारहवें का स्वामी जिस भी भाव में जाए उस भाव की हानि करता है,
हम्म।
हम्म
किसी भी भाव का स्वामी त्रिकोण में जाए तो उस भाव की वृद्धि करता है।
हम्म,
ये हमने देख लिया, तो यहां से हमको आइडिया लग गया।
हम्म।
अब हम लगाते हैं अगला नियम।
सर ये सारे नियम तब लगेंगे जब जिसकी दशा आएगी उसके अकॉर्डिंग।
बिल्कुल रिजल्ट तो आपको दशा के अंदर ही मिलेगा ना
हाँ, तो यानी हमें ये देखना पड़ेगा कौन सी दशा चल रही है।
जी। ये हमने पढ़ लिया। अच्छा, एक नियम ये वाला है कि जिस भी भाव का स्वामी, अब जिस भी भाव की जब मैं बात कर रहा हूं आपसे, तो आप कोई भी भाव समझ लीजिए अपने मन में, प्रोफेशन समझ लीजिए, माता के सुख का भाव समझ लीजिए, सुख का भाव समझ लीजिए, संतान का भाव समझ लीजिए, किसी भाव को भी समझ लीजिए आप।
हम्म हम्म
यदि किसी भाव का स्वामी शत्रु राशि में चला गया,
हम्म
शत्रु राशि से भी ज्यादा खतरनाक यह है कि वो छठे आठवें बारहवें भाव में चला गया,
हम्म।
तो उस भाव की हानि होती है, ये तो मैंने बताया आपको, यानी उस भाव संबंधित सुख की प्राप्ति नहीं होती। और यदि उस भाव का स्वामी अपने से आठवां चला गया
हम्म।
तो भी उस भाव की हानि होती है। अपने से आठवां का मतलब क्या हुआ?
आ, अपने सामने वाली राशि से नेक्स्ट राशि में।
ना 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 ना, अपने से आठवें का मतलब ये हुआ कि अपनी मूल त्रिकोण राशि से एट्थ हाउस में चला गया अगर वो। आपको ये भी काउंट करना है। अगर इस इस पॉइंट को आप काउंट ना भी करें तो उतना फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब हम लोग बहुत ही डिटेल में कुंडली एनालिसिस करते हैं तो ये पॉइंट भी देखते हैं कि यदि कोई ग्रह केंद्र त्रिकोण का स्वामी तो है, अच्छा अच्छा ग्रह है, और किसी भी भाव में जाके बैठ गया तो उस भाव की वृद्धि करेगा, ये तो हमने पढ़ लिया।
अच्छा। हम्म।
लेकिन अगर वो अपनी मूल त्रिकोण राशि से आठवां गया हुआ है तो उस भाव की कुछ समय के लिए हानि भी करेगा।
हम्म।
अभी इस पॉइंट पे मत आइए आप, ये पॉइंट मैं आपको प्रैक्टिस में बताऊंगा, अभी इस पॉइंट में मत आइए। अभी तो इतना ध्यान रखिए कि कोई ग्रह अगर छठे आठवें बारहवें भाव में चला गया है तो जिस भाव का स्वामी है उस भाव की हानि होती है।
हम्म। हम्म।
छठे आठवें बारहवें भाव का स्वामी जिस भी भाव में चला गया तो जिस उस भाव की हानि होगी। किसी भी भाव का स्वामी त्रिकोण में चला गया तो उस भाव की वृद्धि होगी। ये तीन नियम आपको मैंने बता दिए, ये नियम याद रखना है। चौथा नियम ये था कि जो भी भाव आपको देखना हो उस भाव को आप लगन बना लो और उससे देखो केंद्र और त्रिकोण में शुभ ग्रह बैठे हैं या पाप ग्रह ज्यादा बैठे हैं।
हम्म। हम्म।
अगर शुभ ग्रह ज्यादा बैठे हैं तो उस, उसके फल अच्छे मिलेंगे, अगर पाप ग्रह ज्यादा बैठे हैं तो उसके फल अच्छे नहीं मिलेंगे। बस मोटा मोटा इतना लगाना है सर। अब आइए अगले नियम पे। अगला नियम ये कहता है कि जिस भाव का विचार करना हो उस भाव से छठे, आठवें और बारहवें यदि पाप ग्रह बैठे हों तो उस भाव का नाश करते हैं। सपोज करो वृषभ लगन की है, तो इस वाली कुंडली में आप ये देख रहे हैं कि सातवें भाव में, ये सातवां भाव आपका है, यहाँ पे गुरु बैठा है, शुभ ग्रह बैठा है, तो आप देख रहे हैं कि यार बढ़िया है, भाव तो अच्छा है, भाव में शुभ ग्रह बैठा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, भाव अच्छा है। भावेश अगर देखें मंगल, तो मंगल अपनी ही राशि में गया हुआ है, बारहवें भाव में है तो बारहवें भाव में, लेकिन स्वयं राशि में है, तो वो भी ठीक ठाक है, इतना बुरा नहीं है। सातवें भाव का कारक हो, होता है शुक्र। शुक्र मान लीजिए यहां बैठा है, तो वो भी केंद्र त्रिकोण में गया है। तो आपने पत्रिका देखी और आपने कहा भाई तुम्हारा वैवाहिक जीवन ठीक ठाक होगा, कोई ऐसी बात नहीं है, छोटे मोटी बात हो सकती है, लेकिन वैवाहिक जीवन तुम्हारा सही है, सही लाइफ चलेगी तुम्हारी, क्योंकि ना तुम्हारा भाव खराब है, ना तुम्हारा भावेश ज्यादा खराब है, ना कर्मा कारक खराब है।
मगर इधर जो है दोनों तरफ तो शनि और केतु बैठे हैं।
हाँ, अब वही आ रहे हैं, अभी भूल जाइए शनि केतु बैठे हैं, तो आपने बोल दिया। अब दूसरा पॉइंट, नहीं नहीं वो कहता है जी नहीं जी झगड़े तो बहुत हैं। फिर आपने देखा कि नहीं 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 साहब एक भूल गया, शनि केतु भी बैठे हैं साइड में,
हम्म।
तो कहीं ना कहीं परेशानी तो है। मान लो ये केतु ना बैठा होता यहाँ पे, या यहाँ पर आ जाता आपका चंद्रमा, तो ये पाप कर्तरी खत्म हो जाता फिर तो।
हम्म।
अब कि साहब आपका तो पाप कर्तरी में भी नहीं है, आपका भाव भी ठीक है, लेकिन हमारे तो झगड़े फिर भी होते हैं। तो अब हम क्या देखेंगे, अभी हम देखेंगे जिस भाव को हम स्टडी कर रहे हैं उस भाव से छठा, आठवां, बारहवां, तीन भाव देखिए। तो उस भाव से छठा कौन सा हुआ, एक दो तीन चार पांच छह, छठे में मंगल हो गया,
हम्म। सात आठ आठ
सात आठ, आठवें में राहु हो गया, नौ दस ग्यारह बारह, बारहवें में शनि हो गया।
हम्म।
तो किसी भी भाव से अगर छठे आठवें बारहवें भाव में एटलीस्ट दो पाप ग्रह हों, किसी दो में पाप ग्रह हों, तो उस भाव की हानि होती है।
हम्म। हम्म।
तो ये विवाहिक जीवन में प्रॉब्लम लेकर आएंगे। किसी भी भाव से छठे आठवें बारहवें भाव में बैठे ग्रहों का प्रभाव उस भाव पे पड़ता है, इसको ग्रहों का प्रभाव बोलते हैं। अगर अशुभ ग्रह बैठे होते हैं तो अशुभ प्रभाव पड़ता है, शुभ ग्रह बैठे होते हैं तो शुभ प्रभाव पड़ता है। तो ये भी आपको चेक करना पड़ेगा।
किसी भी भाव से नहीं सर, सातवें भाव से अगर हम वैवाहिक जीवन।
ना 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 ना, किसी भी भाव से।
अच्छा। तो
यहां तो मैं बता रहा हूँ सातवें भाव से हमने लिया है। आप कोई भी भाव देखना चाहते हो, आप प्रोफेशन स्टडी करना चाहते हो तो प्रोफेशन से छठा आठवां बारहवां भाव देखो।
हम्म। हम्म। जी।
चौथा भाव स्टडी करना चाहते हो तो चौथे भाव से छठा आठवां बारहवां देखो।
जी।
ये सारे नियम आपको साइमल्टेनियसली लगाने हैं, आपको एक नियम लेके नहीं बैठ जाना,
हम्म।
नहीं तो चीजें सही नजर आएंगी और आप कहोगे वो तो कहेगा नहीं जी मेरी तो चीजें सही नहीं है, जैसा आप बोल रहे हो ठीक है, कुछ थोड़ा सही है लेकिन इतना सही नहीं है। तो उसके लिए आपको ये नियम भी देखने पड़ेंगे, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस भाव से, जिस भाव के बारे में बात कर रहे हैं उससे छठे आठवें बारहवें में पाप ग्रह बैठे हों। ठीक है,
जी।
तो ये वही था कि मान लिया आपको, मैंने एग्जाम्पल दिया है कि आपको सातवें भाव का विचार करना है, तो सप्तम से छठा बारहवां और सप्तम से आठवां, अगर इन तीन भाव में से दो भाव में भी पाप ग्रह हो तो वो सप्तम भाव की हानि करेगा। एक मिनट होल्ड कीजिएगा।
द्वितीय तथा सप्तम से बारहवां छठा।
दूसरा नियम है कि जिस भाव का विचार करना हो,
सर इसमें जो सेकंड लास्ट लाइन है, इसमें जो अभी आपने बताया, इसमें सप्तम से आठवां और फिर कॉमा द्वितीय तथा सप्तम से बारहवां, ये ला- ये बात नहीं समझ आई।
हम्म,
द्वितीय द्वितीय तथा सप्तम से बारहवां।
नहीं नहीं नहीं, इसमें यह बताया गया है कि जिस भाव का विचार करना हो उस भाव से छठे आठवें बारहवें भाव में ग्रह कौन से बैठे ये चेक करो। अगर आपको सप्तम भाव का विचार करना है तो सप्तम से छठा करो, तो सप्तम छठा जो हो जाता है वो कौन सा भाव होता है?
हम्म। हम्म। अ, बारहवां हो गया।
बारहवां हो गया। सप्तम से आठवां कौन सा हुआ? सेकंड भाव हो गया।
दूसरा। हम्म। अच्छा।
और सप्तम से बारहवां कौन सा हुआ? वो छठा भाव हो गया। तो उसने ये एग्जाम्पल देके बताया है कि अगर इन भावों में पाप ग्रह बैठे हों तो हानि करें।
ठीक। ठीक है, ठीक है, वो द्वितीय उस द- दूसरे भाव के लिए है। ठीक है सर।
हाँ, ये हो, ये हो गया। और ये नियम तो वही है कि जिस भी भाव में छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी जाएंगे तो वो उस भाव की हानि करेंगे। यही बताया गया है कि त्रिक भाव के स्वामी छठे आठवें बारहवें को त्रिक भाव बोलते हैं, यदि किसी भाव में जाएंगे तो उस भाव की हानि करेंगे। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा एक्सेप्शन है।
जी।
दो, इस पॉइंट में दो नियम बनते हैं। एक नियम बनता है कि किसी भी भाव का स्वामी यदि छठे आठवें बारहवें भाव में गया,
हम्म।
किसी भी भाव का स्वामी,
हम्म।
सपोज करो ये कुंडली है, सपोज करो ये कुंडली है, किसी भी भाव का स्वामी, मान लेते हैं कि चौथा भाव, यहाँ पे तीन नंबर की कुंडली है, तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो, चौथे भाव का स्वामी, चौथे भाव का स्वामी कौन हुआ?
चौथे भाव का स्वामी, अच्छा, एक मिनट, छह नंबर बुध।
बुध हुआ। अगर बुध यहां चला जाए छठे भाव में
हम्म। हम्म।
तो वो कहता है कि चौथे भाव की हानि होगी। किसी भी भाव का स्वामी यदि छठे आठवें बारहवें भाव में चला जाए तो उस भाव की हानि होती है।
हाँ। हम्म। हम्म, जी।
इसका उल्टा भी है कि छठे, आठवें और बारहवें भाव का स्वामी किसी भी भाव में आ जाए तो उनकी हानि करते हैं।
हम्म।
आठवें, छठे भाव का स्वामी कौन बना?
हाँ, मंगल और शनि।
मंगल, शनि। तो मंगल मान लिया यहाँ पर आ गया
हम्म। हम्म, तो इस भाव की हानि होगी चौथे।
तो इस भाव की हानि कर देगा।
ओके।
ठीक है, तो दो नियम है इसके अंदर।
जी।
पहला नियम
वैसे वर्षा चल रहा है।
वाइसा वर्षा, कि किसी भी भाव का स्वामी यदि छठे, आठवें, बारहवें भाव में आ गया तो उस भाव की हानि होगी, या छठे, आठवें, बारहवें भाव का स्वामी किसी भी भाव में चला गया तो उस भाव की हानि करेगा।
हाँ। हम्म,
ये दो नियम आपने ये पढ़ लिए।
हम्म,
ये नियम आप पढ़ोगे आपको बहुत सिंपल तरह से याद हो जाएंगे और कोई दिक्कत वाली पड़ेगी नहीं इसमें।
अभी तो यही है।
अच्छा, अब ऊपर का नियम क्या लिखा हुआ है, पढ़िए जरा इसको।
अ, यदि भाव भावेश तीनों निर्बल हो, यदि भाव और भावेश का या कारक अशुभ ग्रहों के हम्म भाव भावेश और कारक कोई भी जो है अशुभ ग्रहों के मध्य हो, यानी दोनों तरफ अशुभ ग्रह हो और दृष्ट हो, तो भाव की हानि होती है।
हम्म, भाव, भावेश और कारक। हम्म हम्म हम्म,
एग्जाम्पल, यदि पत्नी का विचार करना है तो सप्तम भाव, स्वामी और कारक तीनों को देखें, यदि निर्बल हो तो पत्नी की हानि।
ठीक है,
हम्म।
ये तो आप बता भी रही थी कि पाप कतरी में हो, निर्बल कैसे होगा कि छठे, आठवें, बारहवें भाव में जाके बैठ गया हो, दो पाप ग्रहों के बीच बैठा हो, पाप ग्रहों से ग्रस्त हो, बस वही आपको देखना है।
हम्म। की दृष्टि और अ, छह आठ बारह।
हाँ, दृष्टि देखनी है, प्रभाव देखना है। प्रभाव होता है, देखिए तीन चीज मैंने बताई थी आपको, प्रभाव, युति। प्रभाव जो होता है वो तो युति का होता है, दृष्टि का होता है।
हम्म दृष्टि।
एक तो वो किस ग्रह के साथ बैठा है और किस ग्रह की दृष्टि पड़ रही है, पाप ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है या शुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है।
हम्म। जी।
जिसके साथ बैठा है वो शुभ घर का स्वामी है या बुरे घर का स्वामी है,
जी।
और उसके दोनों और अशुभ ग्रह तो नहीं, तो निर्बल हो जाएगा। अगर दोनों और अशुभ ग्रह है तो निर्बल हो गया। उसके साथ जो ग्रह बैठा है वो भी अच्छे घर का स्वामी नहीं है तो भी निर्बल हो गया। उसके ऊपर दृष्टि पड़ रही है वो भी पाप ग्रह की पड़ रही है तो भी निर्बल हो गया।
जी।
ठीक है,
जी।
हाँ करते रहो अपना सॉलिड तरीके से, मुझे मालूम चलता रहेगा। गुंजन
हाँ जी सर।
समझ आ रहा है?
हाँ जी सर।
सर अभी तो समझ आ जाता है, जब वो लगाने लगते हैं ना, वैसे मैंने देखा कुछ एक का लगा के, तो फिर बहुत सारे कंफ्यूजन आ जाते हैं।
नहीं, अभी आपने ये
ऐसा।
उस टाइम।
नियम ये नियम पढ़े ही कहाँ थे आपने, जो अब मैं बता रहा हूं आपको।
जी।
आप तो अब अभी उन नियमों से बता रही थी जो नियम मैंने आपको दो चार बताए थे खाली। अब ये नियम बता रहा हूं तो आप देखोगे ना अब तो कुंडली।
हाँ जी, हाँ जी। जी।
जी सर।
ये नियम पढ़ने के बाद, आज ही क्लास और अगली क्लास करने के बाद आप कुंडली देखने लायक बन जाओगे। उसके बाद हम लोग प्रैक्टिस करना चालू कर देंगे दो क्लास बाद।
हम्म,
चलिए, एक ये नियम पढ़िए, बहुत इंपॉर्टेंट नियम है, इसको वैसे इतना लगाएं भी ना तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर लगा लेते हैं तो और माइन्यूट डिटेल में आप चले जाते हैं। The following are the factor by which a house is destroyed. नीचे जो कारण लिखा हुआ है उससे किसी भाव की हानि होती है। क्या लिखा हुआ है उसमें?
The Lord of eighth house from the house under consideration.
house.
Duration, यानी चौथे भाव की हानि कब कब होगी? चौथे भाव की हानि जब होगी जब उसमें छठे आठवें बारहवें भाव का स्वामी आके बैठ जाए, नंबर वन।
हम्म,
या चौथे भाव से आठवें भाव का स्वामी आके बैठ जाए तो भी हानि हो जाती है।
हम्म,
अभी तक तो हमने ये पढ़ा कि छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी जिस भाव में जाए उस भाव की हानि करते हैं, लेकिन यहाँ पे एक नियम ये भी है कि जिस भाव का विचार करना हो उस भाव से आठवें भाव का स्वामी भी अगर उस भाव में आके बैठ गया तो उस, वो भी इसकी हानि करता है।
हम्म।
ये एक दो नियम ऐसे हैं, इन्हें भूल भी जाओ तो इतनी प्रॉब्लम नहीं है, पर याद रखो तो अच्छा है। हाँ गुंजन, पढ़ना ऊपर वाला पैरा जरा क्या लिखा है?
सर हिंदी वाला।
हाँ
विचारणीय भाव से यदि तीसरे छठे ग्यारहवें पाप ग्रह बैठे हों तो वह अपनी अपनी दशा में विचारणीय भाव संबंधित सुख उत्पन्न करते करेंगे।
हाँ,
जी।
इसमें ये बोला गया है कि मान लीजिए विचारणीय भाव, आप कुंडली का कोई भी भाव ले लीजिए,
जी। जी।
मान लीजिए कि आपको दसवां भाव विचार करना है, प्रोफेशन वाला भाव,
हाँ जी सर।
तो ये कहता है कि जिस भी भाव का विचार आपने करना हो उससे तीसरे, छठे और ग्यारहवें
जी।
यदि अशुभ ग्रह बैठे हैं, क्रूर ग्रह,
तो मतलब तीसरे छठे और बारहवें में अगर अशुभ ग्रह बैठे हैं।
तीसरे छठे और ग्यारहवें में,
ओके सॉरी, ग्यारहवें में। जी। जी।
तो वो अपनी जब भी उनकी दशा आएगी तो वो दसवें भाव की वृद्धि करेंगे, उसका सुख देंगे।
अच्छा। अच्छा।
तो कोई भी ग्रह जिसकी दशा चल रही हो, अगर वो अशुभ ग्रह है, अशुभ ग्रह मीन्स के राहु है, मंगल है, सूर्य है, शनि है, केतु है, तो आपको ये चेक करना है कि वो किस भाव से तीसरा, छठा या ग्यारहवां है।
हम्म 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 हम्म।
जिस भाव से तीसरा, छठा या ग्यारहवां होगा वो ग्रह, उस भाव के रिजल्ट अच्छे मिल जाएंगे।
हम्म। जी सर।
हाँ मनोरमा जी, समझ में आया?
तीसरे छठे ग्यारहवें भाव।
हम्म,
नहीं सर, थोड़ा कंफ्यूजन है।
कंफ्यूजन कुछ नहीं है।
सर एक बारी किसी को- कुंडली का एग्जाम्पल लेके थोड़ा सा आप डिस्क्राइब कर सकते हैं तो।
अच्छा ठहरिए, देखिए मैं इसी कुंडली में देखता हूँ उसके अंदर ये क्या,
हम्म।
जी।
या कुंडली देखता हूँ उसके अंदर आपको ना उससे आइडिया हो जाएगा।
सर इसके लिए ऐसी कुंडली चाहिए जिसमें मतलब इलेवेंथ हाउस में कोई ग्रह हो।
तीसरे में हो, ग्यारहवें में हो या छठे में हो।
सर एक कुंडली मेरे पास है तो मैं बताऊँ अगर आपको।
एक सेकंड बाद में ले लेते हैं, इसी के बाद में है।
हाँ जी जी, कोई नहीं कोई नहीं।
हम्म, अब जैसे देखिए हम इस कुंडली में, या या ऐसे कीजिए, आप बोलिए चलिए कुंडली क्या है, डेट ऑफ बर्थ बोलिए।
सर मैं बताती हूँ, डेट ऑफ बर्थ है twenty one October
हम्म,
two thousand twenty.
अच्छा अभी छोटा ही बच्चा है। हम्म, समय
बा, बारह बज के पैंतीस मिनट।
दोपहर के,
जी सर जी सर।
कहाँ पे?
गाजियाबाद।
देखिए ये वाली कुंडली है, धनु लगन की कुंडली बनती है, ठीक है।
हाँ जी सर। जी जी सर।
अब ये कुंडली बन गई।
जी।
अब इसमें देखिए केतु में बुध की दशा चल रही है, तो बुध तो पाप ग्रह नहीं है।
नहीं जी सर।
यहाँ पे देखिए शुक्र में सूर्य की दशा जब इसकी आएगी 2027 में,
हाँ जी।
मैं इस नियम के बारे में बात कर रहा हूं खाली आपसे भी, कि 2027 में जब सूर्य की दशा आएगी तो वो नियम ये कहता है कि यदि किसी अशुभ ग्रह की दशा हो
हाँ जी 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 सर। हम्म।
तो ये देखना है कि वो किस भाव से तीसरे बैठा है, छठे बैठा है या ग्यारहवें बैठा है।
शुक्र से तीसरा बैठा है सूर्य।
किस भाव से, ग्रह से मत बोलिए,
अच्छा।
यानी नवे भाव से बैठा है तीसरा,
हाँ नाइस हाँ जी।
हाँ, नौवें।
नवे भाव से तीसरा बैठा है, तो इसका मतलब नवे भाव के सुख मिलेंगे इसको, भाग्य वृद्धि होगी,
हम्म।
इसके भाग में वृद्धि होगी। धार्मिक तो क्या होगा, बच्चा ये छोटा सा अभी, पिता से प्रेम बढ़ेगा।
सर सर पर लेकिन जैसे अभी बच्चा है उस हिसाब से बहुत धार्मिक है, काफी धार्मिक है ये।
हाँ तो धार्मिक तो हो ही जाएगा, अपने आप ही धार्मिक हो जाएगा, और वैसे भी धार्मिक हो जाएगा।
हाँ जी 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 जी।
अभी तो तीन साल का ही है शायद।
हाँ जी सर, तीन साल का ही है।
हाँ तो अच्छा, अब ये देखिए कि सूर्य से छठे भाव में कोई है क्या?
हम्म। सूर्य से छठे भाव में।
सूर्य किस भाव से छठा भाव है?
नहीं।
सूर्य किस भाव से छठा बैठा है?
इलेवेंथ हाउस से।
चौथे से
इलेवेंथ हाउस।
अच्छा, इलेवेंथ में तो वो है अभी सूर्य।
हम्म,
इलेवेंथ में है सूर्य से छठा, तो ये चौथा भाव
एक
नहीं, सूर्य छठा नहीं,
आ गया।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा।
हमने कहा नियम हमारा यह है कि किसी अशुभ ग्रह की दशा हो
हम्म।
और वो अशुभ ग्रह जिस भाव से तीसरा, छठा या ग्यारहवां होगा उस भाव की वृद्धि करेगा।
सर छठा भाव से बैठा है।
छठे भाव से कौन सा बैठा है ये? छठा।
सूर्य छठा भाव।
हाँ, छठा भाव, तो छठे भाव की वृद्धि करेगा।
छठे भाव से बैठे, हाँ।
अगर रोग हो रहा होगा तो रोग दूर हो जाएगा सूर्य की दशा में इसका।
अच्छा।
ऐसे करके आपको निकालना है। आप केवल यही मत देखिए कि ग्रह आपने पकड़ लिया, ग्रह पकड़ के आपने कहा कि भाई ये ग्यारहवें भाव में बैठा है तो ग्यारहवें भाव के रिजल्ट देगा, ऐसा नहीं है।
ठीक है सर।
बहुत रिजल्ट देता है वो।
हम्म।
ग्यारहवें के रिजल्ट देगा, जहाँ देख रहा है वहाँ के रिजल्ट देगा, जहाँ का कारक है वहाँ का रिजल्ट देगा, कालपुरुषी कुंडली में जिस भाव का स्वामी है वहाँ के रिजल्ट वो देगा। प्लस अगर वो अशुभ ग्रह है तो जिस भाव से तीसरा, छठा या ग्यारहवां है वहाँ के रिजल्ट अच्छे देगा। ये सिर्फ अशुभ ग्रह के केस में चलता है ये नियम कि अगर किसी अशुभ ग्रह की दशा हो तो वह जिस भाव से तीसरा, छठा या ग्यारहवां है वहाँ के रिजल्ट वो अच्छे करता है। ठीक है,
जी सर।
सॉरी। हम्म, चलिए और कौन सा नियम रह गया?
सर नेक्स्ट वाला ना, जिस भाव के वि, का विचार करने करना हो उस भाव के स्वामी को जो शत, के जो शत्रु हैं वे अपनी दशा अंतर्दशा में विचारणीय भाव को बिगाड़ेंगे, और जो मित्र हैं वे यदि बलवान हैं तो विचारणीय भाव को पुष्टि प्रदान करेंगे।
अच्छा, अब जरा सोच के बोलो, पहली लाइन पढ़ो और सोचो क्या कहना चाहता है।
जिस भाव का विचार करना हो उस
सपोज आपको चौथे भाव का विचार करना है
जी, उस भाव के स्वामी, मतलब चौथे भाव के स्वामी जो है के जो शत्रु हैं, छोटे चौथे भाव के स्वामी के शत्रु, वो अप, वे अपनी दशा अंतर्दशा में विचार।
तो हाँ, हाँ, मैं चौथे भाव को बिगाड़ेंगे।
जी जी।
ठीक है, तो एक नियम यह है सिंपल कि अगर आपको किसी भी भाव का विचार करना है तो आप ये देखिए कि उस भाव का अगर शत्रु की दशा है तो उस भाव के रिजल्ट अच्छे नहीं आएँगे।
जी जी।
अगर उस भाव के मित्र की दशा है तो रिजल्ट अच्छे आएंगे उस भाव के,
तो वह उसे बलवान बना देंगे मतलब।
उसे बलवान बना देंगे।
जी।
सिंपल सिद्धांत है इसके अंदर। जैसे इस हॉरोस्कोप में हमने लिखा है कि हम लोग पहले हाउस को एग्जामिन करना चाहते हैं, फर्स्ट हाउस को, कि पहला हाउस कैसा है, और शनि की दशा चल रही है, तो शनि फर्स्ट हाउस का मालिक कौन है?
हम्म। शनि।
हम्म,
नहीं इसमें
तो शनि की दशा चल रही है और सूर्य की राशि बैठी है फर्स्ट हाउस में।
तो स्वामी कौन हुआ? सूर्य हुआ ना।
हाँ जी।
ये हुआ तो दोनों
हाँ,
सूर्य।
दोनों आपके शत्रु।
फर्स्ट हाउस स्वामी सूर्य हुआ और शनि की दशा चल रही है,
हाँ जी। जी तो शत्रु है।
तो शनि और सूर्य शत्रु हैं, इसलिए शनि की दशा में पहले भाव के रिजल्ट आपको अच्छे नहीं मिले। किसी की शनि की दशा चल रही है और वो मुझसे, वो आपसे बोले कि जी क्या मतलब पहले भाव के रिजल्ट में अच्छे मिलेंगे नहीं मिलेंगे, बोले जी पहले भाव के रिजल्ट आपको खास नहीं मिलेंगे। हाँ,
हम्म।
छोटी मोटी बीमारी हो सकती है, आपका नेम फेम उतना नहीं हो सकता, क्योंकि जिस भाव के बारे में हम बात कर रहे हैं उस भाव के शत्रु की दशा है। अगर उस भाव के मित्र की दशा चल रही होगी तो उस भाव के रिजल्ट भी बढ़ जाएंगे। अब जैसे जुपिटर सन की महादशा है, मान लिया सूर्य की महादशा है, तो आपको पांचवें भाव के रिजल्ट कैसे मिलेंगे?
सूर्य मित्र सर अच्छे मिलेंगे क्योंकि दोनों मित्र हैं।
दोनों मित्र हैं, ये वो कहना चाह रहा है बस, और कुछ नहीं।
तो सर अगर जैसे सपोज इसी में राहु की महादशा है तो उसके कैसे फल मिलेंगे?
राहु की महादशा है तो अगर आप मान लिया चौथे भाव को देखना चाह रहे हैं,
हाँ जी।
ठीक है, चौथे भाव का स्वामी कौन बना?
हम्म।
मंगल। तो मंगल और राहु तो मित्र नहीं है ना, तो चौथे भाव के फल इतने अच्छे नहीं मिलेंगे आपको।
मंगल।
माता की तबीयत खराब हो सकती है, घर में मानसिक शांति अशांति हो सकती है, ऐसा हो सकता है।
नहीं मिलेगा। Okay sir.
हालांकि हम लोग इतना पढ़ते नहीं है, हम लोग देखते हैं राहु की दशा चल रही है तो राहु के हम देखेंगे जहां बैठा है, जहां देख रहा है, जहां का स्वामी है, वहां के फल दे रहा है। लेकिन ये भी फल होते हैं उसके अलावा कि जिनका शत्रु है वहां उनको भी वो ठीक नहीं कर रहा होता।
हम्म।
बहुत से फलों को हम इग्नोर कर देते हैं।
जी सर।
आप देखते हैं ना गांव में पंडित वंडित लोग होते हैं, कुछ बड़े सिद्ध पंडित होते हैं, वो कुंडली देख के कुछ ना कुछ बताना शुरू कर देते हैं आपको। तो आप सोचते हो यार ये जो ग्रह बैठा है शनि जिसकी दशा चल रही है वो तो नवे भाव में बैठा है, ना तो ये नवे ग्रह की बात कर रहा, नवे भाव के फल की बात कर रहा, ना जहां देख रहा है वहां की बात कर रहा, ये तो पहले भाव के फल की बात कर रहा है।
हम्म।
तो पहले भाव पर शनि का क्या मतलब?
हम्म हम्म।
तो हम यही कहना चाह रहे हैं कि पहले भाव पर शनि का मतलब ये है कि जिस ग्रह की दशा चल रही है वो पहले भाव के स्वामी का शत्रु है, इसलिए पहले भाव के रिजल्ट तो अच्छे नहीं मिलेंगे, ये तो मान लो। अगर आपको पहले भाव के रिजल्ट बोलने हैं शनि की दशा में।
जी सर।
अब मान लो शनि की दशा चल रही है और कोई आदमी आपके पास आया, वो कहे जी मेरा स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो आप बोलो भाई स्वास्थ्य में तेरे ऊपर नीचे रहेगा,
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि जिसकी दशा है वो तेरे लिए सुटेबल नहीं है।
हम्म।
ठीक है।
जी सर।
जी
अब पांचवा भाव है, सूर्य की दशा है, तो पांचवें भाव के वो आके कोई आदमी आपसे पूछे, बाई चांस सूर्य की दशा चल रही है उसकी, आके पूछता है वो आपसे कि जी मेरा प्रेम प्रसंग सक्सेस होगा या नहीं होगा, तो आप क्या बोलोगे?
सक्सेस होगा सर।
हम्म,
तो मित्र है सर उसका सूर्य।
क्योंकि सूर्य मित्र है, पांचवें भाव के स्वामी का मित्र है। ठीक है।
जी सर।
मनोरमा जी और वो आप दोनों गुंजन चुप नहीं रही, बताइए समझ में आ गया ना?
हाँ जी सर। हाँ जी जी सर।
हाँ जी सर।
हाँ, तो ये नियम भी देखना है। आदमी आपके पास आके कहीं का फल, वैसे तो नॉर्मली होता क्या है, नॉर्मली होता यह है कि जिस भी ग्रह की दशा चल रही है उस ग्रह से संबंधित फलों की बात ही होती है, उस बात ग्रह से संबंधित चीजों की ही बात करने आता है जो आपके पास आपको कुंडली दिखाने आता है।
हम्म, हम्म,
कई लोग होते हैं ना, कुंडली देख के बोल देते हैं कि भाई अच्छा आप ये पूछने आए हो, इसके बारे में बात करनी है आपने, नौकरी के बारे में बात करनी है आपने, या आपने शादी के बारे में बात करनी है।
हम्म,
वो कैसे बात बताते हैं?
हम्म,
सिंपल फंडा होता है उनका, वो देखते हैं कि दशा किसकी चल रही है,
जी।
कि ये दशा चल रही है बुध की, बुध कहाँ का मालिक है, कि सातवें घर का मालिक है। ठीक है, तो सातवां घर एक्टिव हो रहा है, तो आप सातवें घर यानी शादी के बारे में बात कर, बातचीत करना आए हो सकते हो, या बुध आपका दसवें घर में बैठा है तो आप प्रोफेशन के बारे में बातचीत करना आए हो सकते हो। तो दो तीन ऑप्शन देता है, आप सोचते हो कि अरे आप पंडित तो बड़े विद्वान हैं, तो बता दिया हमें। क्योंकि नॉर्मली होता यही है नाइन्टी परसेंट कि जिस ग्रह की दशा होती है सवाल भी उसी ग्रह की दशा से संबंधित होते हैं। ठीक है, वो ग्रह दस, अपनी दशा में जहां के फल दे रहा होता है, सवाल भी वहीं से संबंधित होते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन इसके अलावा हमें यह भी ध्यान रखना है कि जिस ग्रह की दशा चल रही है वो उस दशा से संबंधित सवाल तो पूछ नहीं रहा, वो हमसे ना तो शनि की दशा चल रही है, ना तो हमसे वो नौवें भाव के सवाल पूछ रहा है, ना हमसे वो एक दो तीन ग्यारहवें भाव के सवाल पूछ रहा है, ना हमसे वो तीसरे भाव के सवाल पूछ रहा है जहां दृष्टि है,
हम्म।
ना जहां शनि जहां का कारक है वहां के सवाल पूछ रहा है। पूछ रहा है वो कि भाई मेरा तो प्रेम प्रसंग बताओ जी, प्रेम प्रसंग मेरा सक्सेस होगा नहीं होगा। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि जो प्रेम प्रसंग वाला भाव है या मेरी संतान होगी नहीं होगी, संतान वाला भाव है, उस भाव का स्वामी का शनि मित्र है या नहीं है, जिसकी दशा चल रही है।
हम्म।
क्लियर हो गया ना पॉइंट? अब तो क्लियर हो गया।
मतलब मेन हम दशा को देखें उसके अनुसार फिर वो उसका स्वामी उनका मित्र है या नहीं है।
ये क्वेश्चन जब आपको देखना है जब आपके पास कोई ऐसा सवाल आए।
हम्म। हाँ जी।
देखिए मैंने आपको क्या बताया कि जिस घर में कोई ग्रह बैठता है उस घर के रिजल्ट देता है, जहां देखता है वहां का रिजल्ट देता है, जहां का स्वामी है वहां का रिजल्ट देता है, जहां का कारक है वहां का रिजल्ट देता है।
हम्म।
अब किसी ने क्वेश्चन पूछने आया कोई बंदा आपके पास, ना तो वो उस घर के सवाल पूछ रहा है जहां घर ग्रह बैठा है, ना जहां ग्रह देख रहा है उस घर के सवाल वो पूछ रहा है, ना ग्रह जिसका कारक है उस घर के सवाल वो पूछ रहा है,
हम्म। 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 हम्म।
वो सवाल कुछ और ही पूछ रहा है।
हम्म।
ना तो वहां शनि उस भाव को एक्टिव कर रहा, ना शनि उस भाव को एक्टिव कर ही नहीं रहा है। मान लिया अब पा, पांचवें भाव को शनि एक्टिव कहाँ कर रहा है? ना तो शनि की दृष्टि है पांचवें भाव पे,
हम्म। जी।
ना ही पांचवें भाव पे आ, क्या है, पांचवें भाव को शनि देख रहा है, ना ही पांचवें भाव में शनि बैठा है, ना ही पांचवें भाव का शनि कारक है कालपुरुष की कुंडली में।
जी।
तो उसने सवाल पूछ लिया आपसे पांचवें भाव का, तो पांचवें भाव का उत्तर कैसे दोगे आप?
हम्म।
जो शनि की दशा जो चल रही है वो तो पांचवें भाव से संबंध है ही नहीं आपकी।
हम्म। हम्म।
तो आपने ये बताया कि भाई पांचवें भाव का स्वामी जुपिटर है और जुपिटर शनि का मित्र नहीं है, इसलिए इसमें अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे पांचवें भाव के आपको।
हम्म।
आप सट्टे में पैसा मत लगाइए, इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, आपको हानि हो सकती है।
हम्म।
आपका प्रेम प्रसंग चल रहा है, अभी बात करेंगे तो हो सकता है आपकी बात ना मानी जाए घर में,
जी।
इस तरह की बातें हो जाती।
जी।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट।
जी सर।
ये तीन नियम हम अभी और पढ़ते हैं, तो बाकी नियम और क्लास में पढ़ेंगे। आ, गुंजन जी पहला नियम पढ़ के बताओ क्या लिखा है।
विचारणीय भाव से एक चार पाँच सात नौ दस के स्थान में यदि शुभ ग्रह बैठे हों तो वह विचारणीय भाव की वृद्धि करेंगे।
बिल्कुल सिंपल है कि जिस भी भाव का आप विचार कर रहे हो, सपोज कीजिए कि आप विवाह का विचार कर रहे हैं, तो विवाह भाव कौन सा होता है?
जी।
सातवां भाव। तो सातवें भाव से पहले भाव में, चौथे भाव में, पांचवें भाव में, सातवें भाव में, नवें भाव में, दसवें भाव में यदि मैक्सिमम में शुभ ग्रह बैठे हैं तो सातवें भाव की वृद्धि होगी, और अशुभ ग्रह बैठे हैं तो सातवें भाव की हानि।
जी शुक्र।
ये भी एक तरीका है नियम देखने का।
जी।
आपको सारे नियम लगाने हैं, मैं बोलता हूं बहुत सिंपल लग जाएंगे नियम आपके, एकदम घुमाते चले जाइए नियम जो याद हो आपको। तो विचारणीय भाव से जिस भी भाव का आपको विचार करना हो, उससे पहले भाव में, उससे पहले भाव का मतलब हुआ उसी भाव में, उससे पहले भाव में, हाँ हाँ,
मतलब उस भाव को हम एक काउंट करें। उस भाव को हम एक काउंट करें।
एक काउंट करेंगे तो उसी भाव से पहला हुआ तो मतलब उसी भाव में हो गया।
जी।
तो जिस भाव का विचार करना हो, यदि उस भाव से पहले भाव में, चौथे भाव में, पांचवें भाव में, सातवें में, नवें में, दसवें में, यदि ये छह स्थान हैं, इन छह स्थानों में से अगर चार में अच्छे ग्रह बैठे हैं, शुभ ग्रह बैठे हैं, तो तो बहुत बढ़िया होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और छह में से चार में अगर अशुभ ग्रह बैठे हैं तो नुकसान होगा।
हम्म,
सिंपल सिद्धांत ये भी है।
चार में। हम्म।
अच्छा, अगला नियम पढ़िए मनोरमा जी, क्या लिखा है?
यह बताया जा चुका है कि पाप ग्रह जहाँ बैठते हैं, जिसको देखते हैं, जिसके बगल में बैठते हैं, उन भावों को नष्ट करते हैं। यही सिद्धांत लगाना चाहिए।
ये तो बिल्कुल सिद्धांत, सिंपल सिद्धांत है कि जहां पाप ग्रह की दृष्टि पड़ेगी, पाप ग्रह मीन्स क्रूर ग्रह जो हमारे हैं,
हम्म। हम्म।
उस भाव की हानि करेंगे।
हम्म।
अब हो सकता है कि जिस भाव पे दृष्टि पड़ रही हो वहां पे ऑलरेडी कोई ग्रह बैठा भी हो,
जी।
तो दृष्टि अब कहाँ हो गई, एक तो उस ग्रह पे हो गई जो बैठा है उस भाव में, और एक उस भाव पे हो गई जिस भाव को दिख रहा है।
हम्म।
तो वो दोनों की हानि करेगा, भाव की भी हानि करेगा, उस ग्रह के कारकत्वों की हानि भी करेगा।
अच्छा, मान लीजिए हम दसवें भाव का विचार कर रहे हैं और उससे हमें देखते हैं तो आ, उसे एक चार पाँच सात नौ में कोई नहीं है, मगर आ, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, नौवें भाव में राहु है।
हम्म।
बाकी किसी भाव में कोई ग्रह नहीं बैठा है।
तो मतलब छह स्थान में से आपको कह रही है कि छह स्थान में से छह स्थानों के अंदर शुभ ग्रह नहीं है,
कोई ग्रह नहीं बैठा, सिर्फ एक में राहु बैठा है, छठे भाव।
एक में राहु बैठा है, तो ये थोड़ा अच्छा नहीं है।
हम्म। हम्म। क्योंकि आ,
क्योंकि राहु, राहु जो हो गया वो मैक्सिमम हो गया ना, एक ग्रह बैठा हुआ है। अब इन छह स्थानों में एक ही ग्रह बैठा हुआ है और वो एक ही अशुभ है, तो वो थोड़ा सा नेगेटिव हो जाता है।
हम्म। हम्म। और उसके दसवें भाव में शुक्र और सूर्य हैं। दसवें से देखा मैंने।
हाँ हाँ, तो शुक्र तो शुभ ग्रह है।
हाँ जी। मगर साथ में सूर्य।
तो आपको ये लगाना है कि उस भाव से ये छह भाव जो हैं, उन छह भाव में अधिक शुभ ग्रह बैठे हैं या अधिक अशुभ ग्रह बैठे हैं।
हम्म। हम्म।
अगर अधिक शुभ ग्रह हैं तो अच्छा होगा, अधिक अशुभ ग्रह हैं तो रिजल्ट में थोड़ी कमी आएगी।
अ, नहीं सर, इसमें शुक्र के साथ सूर्य है तो, तो सूर्य को हम अशुभ में गिनेंगे।
हाँ, तो एक शुभ है एक अशुभ है, तो न्यूट्रल हो गया।
जी हो गया तुम, बट एक वो राहु आ गया।
एक राहु आ गया फालतू,
हम्म, तो डिले करेगा काम को, व्यवसाय को।
डिले करेगा काम। हम्म,
ठीक है।
तो ये बैठे हैं। थर्ड नियम हमारा ये है
हम्म।
गुंजन इसको पढ़ो, थर्ड नियम को।
जिस भाव में जिस भाव में लग्नेश बैठा हो उसकी समृद्धि होगी। लग्नेश जिस भाव के स्वामी के साथ बैठा हो उस भाव के स्वामी के फल को बढ़ाता है। यदि किसी भाव का स्वामी श्री भाव में हो, वह निर्बल हो तो अनिष्ट फल करेगा, किंतु यदि बलवान हो तो उतना खराब नहीं करेगा।
आप पहली लाइन पढ़ो, पहली लाइन में जिस भाव में लग्नेश बैठा उसकी समझ दीजिए, पढ़ो।
जिस भाव में लग्नेश बैठा हो उसकी स्मृति हो, होती है।
अब क्या मतलब है कहने का इसका?
कि मतलब जिस भाव में लग्नेश बैठा होगा उस भाव की आ, वो भाव अच्छा होता है।
हाँ, जिस भाव में लग्नेश चला गया, लगन का स्वामी, अब वो चाहे शुभ ग्रह हो चाहे अशुभ ग्रह हो, एक्सेप्शन है यहाँ
हाँ। जी। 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 जी।
लग्नेश के लिए कि जिस भाव में लग्नेश चला गया उस भाव की वृद्धि होती है।
जी।
सर इसका एग्जाम्पल बता देंगे?
जी।
देख लो, अभी बता देते हैं एग्जाम्पल।
सर मतलब यही तो हुआ, जैसे अगर सिंह लगन की कुंडली है तो उसका खुद का ही लग्नेश, सिंह लगन का ही लग्नेश, हाँ सूर्य उसी के भाव में हो।
हाँ हाँ, सूर्य उसी के भाव में हो या सूर्य तीसरे भाव में आ जाए तो तीसरे भाव की वृद्धि कर देगा, चौथे भाव में आ जाए तो चौथे भाव की वृद्धि कर देगा, पांचवें भाव में आ गया तो पांचवें भाव की वृद्धि करेगा।
हाँ जी जी जी। तो चौथे भाव की। जी जी।
अगर हम पुराना नियम पढ़ते तो हम ये कहते हैं भाई इस भाव में तो पाप ग्रह आ गया, लेकिन यहाँ हम पाप ग्रह नहीं देखेंगे, यहाँ देखेंगे सूर्य लग्नेश है।
जी। हाँ जी सर। अच्छा।
तो सूर्य पाप ग्रह हो या शुभ ग्रह हो, जो भी हो, एज लग्नेश जिस घर में जाएगा उस घर की वृद्धि करेगा।
ठीक है सर।
अब ये कुंडली आपकी मान लीजिए छह नंबर की है, छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो तीन चार पांच।
जी सर।
तो लग्नेश कौन हुआ?
बुध।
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 तो बुध अगर मान लिया यहाँ पे आ गया आपका दसवें भाव में,
तो स्वराशि में है।
स्वराशि भूल जाओ, स्वराशि अगर ना होती मान लिया यहाँ पे, या यहाँ ना छोड़ो, या आप यहाँ मान लो कि बुध आपका चौथे भाव में है,
जी।
तो बुध यहाँ की वृद्धि करेगा। ये कहना चाह रहा है पहला नियम कि लग्नेश जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि करेगा।
जी ठीक है सर।
यानी बुध अगर इस भाव में आ गया तो इसका मतलब इस भाव के रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे, माता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आपके मान, घर में मानसिक शांति रहेगी, आप व्हीकल खरीद सकते हैं, आप मकान बना सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं।
मेरा एक क्वेश्चन, अभी मैंने जो हाँ आपसे पूछा था ना, अ, दसवें भाव में एक मेरे पास कुंडली है, दसवें भाव में शुक्र और सूर्य हैं, और पहला नियम जो एक चार पाँच सात नौ दसवें भाव वाला बताया था, उससे इसका एक दो तीन छठे भाव में आ रहा है, मतलब हमारे काल पुरुष के छठे भाव में राहु आ रहा है।
हाँ। हम्म हम्म।
नहीं नहीं नहीं, आपको ऐसे नहीं करना।
नौवें।
देखो कुंडली में बताता हूँ, एक, एक कुंडली बन, वही कुंडली जो आप पूछ रही हो मैं बना देता हूँ आपके साथ।
ठीक है सर।
सर एक चीज पूछनी थी।
हाँ बोलो।
सर मान लो ये जो भाव की वृद्धि होती है, अगर ये छठे भाव में बुध आ जाए तो परिणाम, तो जैसे छठा भाव रोग ऋण शत्रु का भाव है, एक कंपटीशन का भाव है, कंपटीशन के में तो यानी कंपटीशन सक्सेस कराएगा, रोग ऋण शत्रु को भी तो बढ़ाएगा सर ये भाव को, वो वो बढ़ाएगा या रिजल्ट अच्छे देगा?
हाँ हाँ देखो अभी बताता हूँ आपका भी जो आपका सवाल का जवाब देता हूँ और ये मैडम का भी देता हूँ, एक सेकंड।
हाँ ठीक है।
किस लगनी कुंडली है मैडम आपकी जो बता रही हो?
मीन लग्न की है, बारह नंबर से शुरू है।
हम्म।
अब ये पांचवें पा, इधर पाँच नंबर जहाँ लिखा है वहाँ पर राहु है छठे भाव में।
ग्रह। हम्म।
और नौवें भाव में बुध है। दसवें भाव में शुक्र और सूर्य हैं।
हम्म।
ग्यारहवें भाव में चंद्र है। और बारहवें भाव में केतु और गुरु है।
हम्म।
सर इसका पूछना था कि अब जैसे इसका लग्नेश अ,
किस भाव के बारे में विचार करना चाहते हो आप?
ये दसवें भाव के बारे में।
तो दसवें से मैंने बताया कि दसवें से आप देखोगे पहला, चौथा,
हाँ जी। हाँ जी।
अगला,
एक चार पांच, पांचवा,
हम्म,
सातवां, नौवां, इसके नौवें वाले में राहु आ रहा है। और दसवां।
नौवें वाले में राहु है, ठीक है, तो एक पाप ग्रह हो गया।
हाँ जी। हाँ जी।
अच्छा, फिर आगे चलो।
हम्म। अ, दसवां भी देखते हैं, दसवें में भी कोई नहीं है।
और
और अ, सर मेन अ, जो अ,
मैंने कौन कौन से भाव बताए हैं आपको, कौन से भाव देखने हैं आपको? पहला, चौथा, पांचवा, सातवां, नौवां, दसवां, सात भाव बताए ना।
हाँ जी हाँ जी। हम्म।
तो इन सात भाव में से
हाँ।
एक पाप ग्रह है
हम्म।
और शुभ ग्रह है कोई नहीं है,
नहीं सर नहीं है।
तो इसका मतलब इस भाव की थोड़ी हानि करेगा,
हम्म।
दसवें भाव की। अगर यहाँ पे कोई शुभ ग्रह भी आ जाता, शुक्र आ जाता और गुरु भी आ जाता कहीं, तो हम कहते हैं कि अब ये इंक्रीज करेगा, क्योंकि दो शुभ ग्रह हैं और एक पाप ग्रह है, बढ़ गया।
हम्म। जी।
तो ये भी एक नियम है, इस नियम पे इतना मतलब आप मत जाइए, लेकिन ये नियम भी देखने के लिए होता है।
हम्म।
जब कई बार क्या होता है कि आपको रिजल्ट नहीं मिल रहे होते आपके स्टैंडर्ड नियम से, तब आप इस नियम को भी चेक कर लें कि यार एक बार ये भी देख लूँ कि प्रोफेशन भाव से मेरे पहले, चौथे, सातवें, नौवें, दसवें भाव में कौन कौन से ग्रह बैठे हैं, कौन से नहीं बैठे हैं।
हम्म। हम्म। तो इसके दसवें भाव के दोनों तरफ सूर्य हैं, जैसे चंद्र और बुध।
हम्म।
तो ये शुभ कतरी में हो गया।
हम्म।
तो ये मतलब अब वही है ना, देखिए आपके कहीं से रिजल्ट आपको गड़बड़ मिल रहे हैं, कहीं से रिजल्ट आपको अच्छे मिल रहे हैं, तो आपको तारतम्य से बैठाना है हिसाब किताब।
हम्म।
ये चीज आपके में बढ़िया आ गई,
हम्म। हम्म।
ठीक है, शुभ कतरी में हो गया दसवां भाव, तो आपको इस ग्रह के रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे, भाव के रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे।
हम्म, हम्म।
आपको सब चीज देखनी है, आपको दसवें भाव का भाव, भावेश और कारक तीनों देखने हैं।
पर राम। हम्म।
फिर आपको देखना है दसवें भाव शुभ कतरी में है या नहीं है, वो भी देखना है। फिर दसवें भाव पे किसकी दृष्टि है आपको वो भी देखनी है।
हम्म।
वो सारे नियम देखने हैं।
हम्म।
और फिर जि-, जिन आपने आठ नियम देखे, आठ में से आपको मालूम चला कि पांच नियमों में अच्छा आ रहा है, तो उसका मतलब दसवें भाव का रिजल्ट अच्छा हो गया,
हम्म।
ये आपको लगाना है। अच्छा, जो इनका सवाल था अरुण जी का, वो ये कहना चाह रहे थे कि लगन का स्वामी गुरु होता है और गुरु अगर छठे भाव में आ जाए, यही बोलना चाह रहे हो ना अरुण जी आप?
हम्म।
हाँ जी सर।
हाँ, तो बताओ कैसे रिजल्ट मिलेंगे? हमने बताया कि जिस भी भाव का स्वामी छठे आठवें बारहवें भाव में जाए उस भाव की हानि होती है, हमारा नियम ये है।
भाव की वृद्धि करेंगे। हाँ जी।
तो हमारा नियम होने से कि किस भाव का स्वामी छठे आठवें बारहवें में चला गया? लगन का।
लगन का।
तो लगन का स्वामी छठे भाव में चला गया तो लगन की हानि करेगा, यानी आपके जीवन में संघर्ष रहेगा, क्योंकि छठा भाव संघर्ष का भाव है,
अच्छा जी। हाँ।
हम्म।
आपके जीवन में स्ट्रगल रहेगी।
हम्म।
लेकिन इस भाव के लिए बढ़िया हो गया, क्योंकि लग्नेश जहां जाता है उस भाव की वृद्धि करता है,
हाँ। हाँ जी।
तो छठे भाव के लिए बढ़िया है। यानी कंपटीशन अगर आप दोगे तो कंपटीशन में सक्सेस आप हो जाओगे आराम से। रोग होगा तो रोग दूर होगा। एक सेकंड होल्ड कीजिएगा जरा, ठीक है अरुण जी?
तो इसी तरह से सर ये लग्नेश जो है अ, जो ये मीन लग्न की कुंडली मैंने बताई है, ये बारहवें भाव में गुरु बैठा है,
हम्म। हम्म।
तो यानी बारहवें भाव की वृद्धि करेगा।
हाँ बिल्कुल, बारहवें भाव में गुरु बैठा है ना, तो बारहवें, बारहवें भाव की तो वृद्धि हुई, लेकिन लगन की तो नुकसान हुआ ना, क्योंकि वो लगन से बारहवें भाव में चला गया लग्नेश।
हाँ जी। हाँ। हाँ।
यानी आपका व्यय होगा, अनावश्यक व्यय आपका होगा, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर आपके हो सकते हैं, आप अननेसेसरी एक्सपेंडिचर कर सकते हो, आप विदेश भी जा सकते हो कि बारहवां भाव विदेश का भाव भी है, आप विदेश भी जा सकते हो, तो व्यय तो हुआ ही, विदेश जाओगे तो व्यय होगा आपका।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन बारहवां भाव आपका बढ़िया हो गया, बारहवें भाव से जो रिजल्ट आपको मिलते हैं, जो रिजल्ट आपको चाहिए वो अच्छे मिलेंगे आपको। बारहवां भाव विदेश का भाव होता है तो आप कहेंगे विदेश ये जाओगे, विदेश में आपको सफलता मिलेगी, सक्सेस मिलेंगे, पैसे तो खर्च हुए आपके तो लेकिन आपको सक्सेस मिलेगी।
हम्म, हम्म,
तो ऐसे करके आपको देखना है लग्नेश के केस में, हर भावेश के लिए नहीं है, लग्नेश के लिए है।
जी। हम्म।
लग्नेश जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि करेगा।
हम्म।